Hello Viewers, स्वागत है हमारे चैनल Med Pharma Gyaan में। आज मैं बात करूंगा यूरीमैक्स कैप्सूल के बारे में। तो ये आपका सिप्ला कंपनी द्वारा एक प्रोडक्ट है जिसमें कि जो दवाई है वो आपकी tamsulosin होती है और ये आपकी 400 एम सी जी की स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल रहती है। तो यूरीमैक्स कैप्सूल है जो एक अल्फा एड्रीनर्जिक एंटागोनिस्ट है। इसका जो इस्तेमाल है ये आपका Benignprostatichyperplasia होता है तो उसके इलाज में किया जाता है। ये क्या होता है कि जो आपका यूरिनेशन प्रॉब्लम होती है, मतलब यूरिन फ्लो होता है, ठीक है, जब उसमें आपको कठिनाई होती है या मुश्किल आती है तो इनके लक्षणों में काफ़ी हद तक हमको राहत दिलाता है। हालांकि ये प्रोस्टेट के आकार को कम नहीं करता है, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि मैंने देखा है कई बार कि लोग ये सोचते हैं कि आपका जो यूरीमैक्स है ये आपके प्रोस्टेट के आकार को भी कम कर देता है, मतलब एनलार्ज प्रोस्टेट को साइज में कम करता है, बट ये ऐसा नहीं है, ये सिर्फ आपके यूरिन फ्लो को इम्प्रूव करता है, इतना ध्यान रखिए। जब आप यूरीमैक्स tablet ले रहे हैं तो कुछ चीज़ों को और ध्यान रखना चाहिए और आपको ट्राई भी करना चाहिए। जैसे कि जब आपको पेशाब करने की इच्छा हो, ओके, या आपको लगे कि अब पेशाब आ रहा है, तभी पेशाब करने की कोशिश करें। हालांकि अपने ब्लैडर को खाली करने के लिए कभी भी जोर या कोई भी बल ना लगाएं, ठीक है। रात में सोने से या बाहर जाने से कुछ घंटे पहले आपको कोई भी कैफीनेटेड और शराब पीने से बचना चाहिए जब ये दवाई ले रहे हो। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं अब हम यूरीमैक्स tablet के मुख्य इस्तेमाल मतलब यूज़ के बारे में। तो जैसे मैंने आपको बताया कि ये बिनाइन प्रोस्टेट आपका हाइपरप्लासिया के ट्रीटमेंट में यूज़ होता है, ओके। तो ये हमें फ़ायदा कैसे देती है कि जब आपके प्रोस्टेट ग्लैंड बड़ा हो जाता है ना तो इससे पेशाब करने में समस्या हो जाती है। तो जैसे कि आपको पेशाब करने में बार बार आएगा या आपको कि पेशाब करने के जोर लगाना पड़ता है, ठीक है, और आपका जो पेशाब का फ्लो होता है, यूरिन फ्लो होता है, वो भी काफ़ी स्लो हो जाता है। तो अगर इस तरह की कोई दिक्कत आती है तब हम आपको यूरीमैक्स tablet देते हैं। यह यूरीमैक्स tablet क्या करेगी, ये आपके जो ब्लैडर और प्रोस्टेट की जो मसल्स होती है उनको रिलैक्स कर देती है। इसलिए क्या होगा कि जो आपके लक्षण होंगे उनको तेज़ी से आपको राहत मिलेगी और आपके लिए पेशाब करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब बात करते हैं यूरीमैक्स कैप्सूल्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो यूरीमैक्स कैप्सूल लेने के बाद अक्सर कई बार पेशेंट्स को चेक करा जाते हैं, आपका जो इरेक्शन प्रॉब्लम आ जाती है, हमारे वीर्यस्खलन की दिक्कत आती है, या सिर दर्द हो जाता है, मिचली आ जाती है, इन्फेक्शंस भी हो जाता है कई तरह के। कई बार आपको पेट में दर्द होगा या सीने में काफ़ी दबाव या दर्द सा महसूस होने लगता है, और कई बार आपको नाक में सूजन, इस साइड में देखना आपके ये हमेशा सूजा हुआ लगेगा या अंदर लगेगा दर्द हो रहा है, तो उस तरह की कंडीशन भी कई बार हो जाती है जब आप यूरीमैक्स tablet ले रहे होते हैं। तो अगर इस तरह की कोई आपको दिक्कत दिखे तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ दिन आपको यूरीमैक्स tablet लेने के बाद ये सारे के सारे जो आपके साइड इफ़ेक्ट है ये अपने आप चले जाएंगे। फिर भी अगर कोई आपको लक्षण दिखता है तो आपको अपने जाके डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए।
अब बात करते हैं यूरीमैक्स कैप्सूल काम किस प्रकार करता है। तो urimax 0.4 जो कैप्सूल है ये एक अल्फ़ा ब्लॉकर होता है। ओके, तो ये आपका जो ब्लैडर एग्जिट और प्रोस्टेट ग्लैंड के आसपास के जो क्या बोलते हैं आपकी मसल्स होती हैं ना, तो ये उनको आराम देकर काम करता है, ताकि क्या होगा कि आपको यूरिन जो फ्लो करने में मतलब मूत्र आसानी से आपका पास हो जाए। यही नहीं, ये ब्लैडर को पूरी तरीके से खाली करने में भी मदद करता है और आपका जो बीपीएच में अक्सर या तुरंत पेशाब करने की आवश्यकता होती है ना, उसको भी कम कर देता है। अब बात करूंगा कुछ फार्मासिस्ट टिप्स के बारे में। तो इसे लेने के बाद आपको शराब बिल्कुल भी नहीं पीनी है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा नींद आएगी। ओके, गर्भावस्था हो या फिर आपका ब्रेस्ट फीडिंग हो, दोनों ही केस में आपको अपने डॉक्टर को बताना पड़ेगा अगर आपके डॉक्टर ने आपको ये दवाई लिखी है, क्योंकि ये अनसेफ हो सकती है इन दोनों कंडीशन में। बात करूँ ड्राइविंग की, तो इसे लेने के बाद आपकी ड्राइविंग में कहीं से कहीं कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपकी जो ड्राइविंग कैपेबिलिटी है या क्षमता है वो बिल्कुल वैसी की वैसी रहेगी, ना आपको नींद आएगी ना कुछ आएगा। तो आप इसे सेफ बोलिए ड्राइविंग कंडीशन में। अब अगर बात आ जाए किडनी पेशेंट्स के लिए, तो उनके लिए शायद खुशखबरी है कि ये यूरीमैक्स tablet उनके लिए बहुत ज़्यादा सेफ़ है, तो आप इसे आसानी से ले सकते हैं अगर किसी को किडनी पेशेंट। हाँ, लीवर पेशेंट के लिए मैं बोलूँगा ये सेफ़ नहीं है, आपको एक बार अपने डॉक्टर को बताना चाहिए अगर इस तरह की कोई लीवर कंडीशन आपके या लीवर डिसऑर्डर हो तो आपको एक बार अपने डॉक्टर को सूचित कर देना चाहिए। अब कुछ सवालों के बारे में मैं बात करूंगा जो अक्सर मेरे से पेशेंट कई बार पूछते थे या कई बार मेरे पे कस्टमर से पेशेंट आते तो इस बारे में पूछते थे कि जो यूरीमैक्स के tablet है ना, ये विटामिन डी के साथ ले सकते हैं क्या? तो हाँ, आप इसे यूरीमैक्स कैप्सूल को विटामिन डी के साथ ले सकते हैं। एक और सवाल जो अक्सर लोग पूछते हैं कि किडनी स्टोन को हटाने में जो आपका यूरीमैक्स कैप्सूल है ये कैसे मदद करता है? तो एक्चुअली जो व्यूअर्स, किडनी की जो पथरी के मरीज होते हैं ना, उनमें यूरीमैक्स कैप्सूल क्या करती है, पेशाब के रास्ते पथरी निकालने में मदद करता है। ये आपके यूरिनरी ट्रैक्ट के जो मसल्स को, जैसे मैंने आपको बताया, आराम देता है, जिससे क्या होता है कि पथरी जो होती है वो आसानी से बाहर निकल आती है। इसका एक बेनिफिट और होता है उन पथरी वाले पेशेंट्स के लिए कि जब आप किसी पथरी वाले पेशेंट्स को, जिनके किडनी में पथरी होती है, उनको ये आप यूरीमैक्स tablet देंगे तो उनको पेन किलर देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनको इसमें बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। अब एक सवाल कि यूरीमैक्स कैप्सूल जब कई बार कोई लेता है तो बहुत ज़्यादा उन पेशेंट्स को चक्कर आने लग जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो जो यूरीमैक्स कैप्सूल है ये क्या करती है, आपकी जो ब्लड वेसल्स होती है ना उनको पतला करता है और जो आपके हाथ पैरों के होते हैं ना उसमें जो ब्लड फ्लो होता है, ओके, ये उसको रोक देता है। इससे क्या होगा, जो आपके मस्तिष्क में मतलब आपके ब्रेन में जो ब्लड पहुंचना होता है वो रुक जाता है या कह दो ब्लॉक हो जाता है, जिससे क्या होगा कि अचानक आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा या उसमें चेंजेस आने लग जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि रोगी को या पेशेंट को चक्कर आ जाएगा या हल्कापन लगेगा या बेहोशी या कई बार वर्टिगो जैसी प्रॉब्लम का भी उसे अनुभव हो सकता है।
कई बार जो पेशेंट यूरीमैक्स ले रहे होते हैं उनकी नाक भी बंद हो जाती है। तो ये किस लिए होता है कि तो जो लोग यूरीमैक्स कैप्सूल ले रहे होते हैं उससे क्या होगा कि आपकी जो नाक की जो ब्लड वेसल्स होती हैं ये उनको काफ़ी ज़्यादा नरम कर देता है, जिसके कारण क्या होगा कि आपको जुकाम या बोलते हैं कि नाक बंद सी महसूस होने लग जाती है और आपको दिक्कत का सामना करना पड़ जाता है। अब एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल बोलूँगा मैं इसे कि कई लोग पूछते हैं कि जब वो यूरीमैक्स लेते हैं तो वो इस बारे में बड़ा चिंतित रहते हैं कि इसे लेने के बाद कहीं उन्हें बार बार पेशाब तो नहीं आएगा, या कहीं वो जैसे बाहर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो उन्हें यूरीमैक्स लेनी चाहिए क्योंकि वो डर लगता है उन्हें कि पेशाब ना आ जाए। तो ऐसा नहीं है, यूरीमैक्स जो tablet है, ठीक है, इससे आपको बहुत ज़्यादा पेशाब नहीं आता है। एक्चुअली क्या होता है कि ये दवा आपके यूरिन फ्लो को बढ़ाता है, ना कि आपको बार बार पेशाब आने की जो अर्ज होती है उसको बढ़ाता है, सिर्फ यूरिन फ्लो को बढ़ाता है। तो अक्सर जो पेशाब करने की इच्छा होती है ना, ये उसको कम करता है, जो आके आपके प्रोस्टेट ग्रंथि का बेनाइन विस्तार का लक्षण है। ये स्थिति पेशाब करते समय होता है कमजोर प्रवाह की ओर ले जाती है, इसलिए जो पेशेंट का जो ब्लैडर को पूरी तरीके से खाली नहीं हो पाता। तो जब उसे हम यूरीमैक्स देते हैं तो वो क्या करता है कि आपके पेशेंट का जो या बोलते हैं ब्लैडर होता है उसको पूरी तरीके से खाली करने में मदद करता है। तो व्यूअर्स, अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को Like,Share एंड Subscribe कीजिए। धन्यवाद।